नमस्कार, मैं हूँ रचना और आज मैं अपनी कविता की बात करने वाली हूँ, जिसका शीर्षक है इंसानियत से बेजार इंसान। तो ये कहती है कि बहुत हँसते हो, टूटे हो क्या, पूछा नहीं किसी ने, सब बस जलते रहे मेरी हँसी देखकर। आँखों का सूखा पानी देख भी दुखी हो क्या, नहीं पूछा किसी ने, बस आँखें खूबसूरत हैं कहकर चले गए सब उधर। अधरों की मुस्कान का राज तो जानना चाहा हर किसी ने, मगर दिल का दर्द पूछने वाला न कोई मिला इधर। जानकर मन की बातें मजाक उड़ाता रहा हर कोई, सिसकियाँ सुनकर आँसू पोंछने वाला है न जाने किधर। राज को राज ही रहने दो, कह दर्द सहने को कहता रहा हर कोई, मगर दुनिया की अंधी दौड़ में इंसान को जिंदा रखने का रिवाज नहीं है इधर। औरत को मर्द से वफा की सलाह देता रहा हर कोई, मगर बेवफा उस जालिम के जुल्मों से नहीं बचाता उसे कोई इधर। इंसान तो छोड़ो, आज तो जानवरों को भी नहीं छोड़ा किसी ने। इंसान तो छोड़ो, आज तो जानवरों को भी नहीं बख्शा किसी ने। कभी हाथी, कभी बंदर, कभी गाय, कभी हिरण की जान लेना ही इनकी शान है इधर। पैसे के सिवा आज यहाँ सगा नहीं कोई किसी का। प्रकृति का संहार, प्रकृति से खिलवाड़, इंसानियत से बेजार होने का दस्तूर है इधर। इंसानियत से बेजार है इंसान, प्रकृति का संहार, प्रकृति से खिलवाड़ और इंसानियत से बेजार रहने का दस्तूर है इधर। दोस्तों, ये कविता अभी जैसे इंसान ने कोरोना जैसी त्रासदी झेलने के बावजूद rape की खबरें, murders की खबरें, जानवरों को मारने की, दर्द देने की खबरें जैसे आ रही हैं, उसके बाद में ये कविता लिखी गई थी। आशा है आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।